तो गाइज आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना सिखाएंगे, वो भी लाइटरूम ऐप से। आप देख पा रहे हो कि फोटो देखने में कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है, यानी कि black and blue tone photo के अंदर बहुत मस्त लग रहा है। ये बिफोर की फोटो आप देख पा रहे हो कि बहुत ही फीकी फीकी सी है एंड आफ्टर में देखो इस फोटो के अंदर ना कितना अच्छा सा कलर टोन जो है आ गया है। तो ऐसा टोन क्रिएट करने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही स्टेप बाय स्टेप ध्यान से हर चीज़ें बताया हूँ, यानी कि इस वीडियो को देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट सीख जाएंगे। अगर आप नहीं सीख पाते हो तो आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हो। सो बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि ये हमारी नॉर्मल फोटो है। Then इस फोटो को हमने गैलरी से सिलेक्ट कर लिया है। अभी गाइस इस फोटो के अंदर हम डालने वाले हैं ब्लैक सा टोन एंड ब्लू सा टोन। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही अच्छे तरीके से सीख जाएंगे। इस फोटो को गाइस जस्ट यहाँ हम सेंड पे क्लिक करेंगे एंड इसको ओपन कर लेंगे लाइटरूम ऐप के अंदर। तो गाइस मेरे फ़ोन में ये रहा लाइटरूम ऐप, मैं इस फोटो को ऐड टू एल आर कर देता हूँ। Then ये फोटो जो हमारी लाइटरूम ऐप के अंदर ऐड हो गई है। तो अभी हम ऊपर से स्क्रॉल करेंगे, then इस लाइटरूम ऐप को यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। लाइटरूम ऐप के अंदर आ जाने के बाद गाइस अब आपको यहाँ ऑल फोटोज़ पे क्लिक करना है, अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट करना है जिसे आपको एडिट करना है। लाइक हमने इस फोटो को एडिट करना है, हमने इस फोटो को जस्ट शेयर कर दिया है लाइटरूम ऐप के अंदर। आपको भी अपनी फ़ोटो को लाइटरूम ऐप के अंदर ओपन कर लेना है। अब गाइस आपको सबसे पहले इस फोटो में लाइट की एडजस्टमेंट करनी है, तो इसके लिए आप इस लाइट वाले टूल का यूज कर सकते हो। अगर आपको लाइट की, अ, मतलब एडजस्टमेंट करने नहीं आती तो आप यहाँ से ऑटोमेटिक भी कर सकते हो। जैसे आप ऑटो वाले बटन पर क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिक ही आपके लाइट को एडजस्ट कर देगा। तो मेरे ख्याल से ये ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है, मैं इसको इतना ही रहने देता हूँ, ठीक है। यहाँ से हम शेडोज़ को थोड़ा सा और कम कर लेंगे, ज़्यादा शेडोज़ को नहीं रखेंगे, लगभग इतना। एंड वाइट्स को भी थोड़ा सा कम कर देंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ये सेटिंग हो जाने के बाद फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का टोन जो है क्रिएट हो गया है। आप देख पा रहे हो, मैं बैक करता हूँ एंड ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। फोटो में लाइट की एडजस्टमेंट बहुत अच्छे तरीके से हो चुकी है एंड अभी फोटो देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है। अब आपको आना है इस इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर। इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर आ जाने के बाद सबसे पहले आपको टेक्सचर को यहाँ बढ़ा लेना है, लगभग आपको प्लस सिक्स कर लेना है। क्लैरिटी आपको मिल जाएगी, क्लैरिटी को प्लस फोर कर लेना है। डीहेज को लगभग हम यहाँ आठ के आसपास रख लेंगे, प्लस एट। एंड यहाँ विग्नेट को हम थोड़ा सा माइनस करेंगे, विग्नेट को लगभग माइनस फोर्टी टू। एंड यहाँ मिड पॉइंट को भी हम कम करेंगे, मिड पॉइंट को लगभग नाइन के आसपास रख लेंगे। यहाँ से हम फेदर की वैल्यू बढ़ा देंगे, लगभग 96 कर लेंगे, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर ना डार्क सा टोन जो है क्रिएट हो चुका है एंड अभी फोटो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। इस फोटो के अंदर अभी डार्क ब्लैक सा टोन एंड ब्लू सा टोन डालना बाकी है। इसके लिए गाइस अभी हम जाएंगे कलर वाले टूल के अंदर। कलर वाले टूल के अंदर आ जाने के बाद यहाँ से गाइज आपको सिंपल से टेम्प को बढ़ा देना है। टेम्प को लगभग आपको एट के आसपास कर लेना है, ठीक है। यहाँ आपको मिल जाएगा टेंट इसके जस्ट नीचे, तो टेंट को आपको माइनस फोर कर लेना है। अब आपको चलना है मिक्स टूल के अंदर। ये मिक्स टूल ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत सारे लोग ना मिक्स टूल को समझ नहीं पाते, इसलिए अपनी फ़ोटो को एडिट ढंग से नहीं कर पाते। आप मिक्स टूल को बहुत ही ध्यान से समझिए, आप वीडियो को पूरा देखिए, आप अच्छे से सीख जाएंगे। आपको यहाँ से पर्पल एंड मैजेंटा कलर दो कलर मिल जाते हैं।
इन दोनों को आपको सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। अब गाइस आपको सिंपल से इन सारे कलर्स का सेचुरेशन आपको कम करते चले आना है, साथ ही साथ इसका ह्यू भी आपको चेंज करते आ जाना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से। एंड इसका भी सेचुरेशन हमने कम कर लिया, इसका भी सेचुरेशन आपको सिंपल से कम कर लेना है। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर ना डार्क ब्लैक सा टोन ऐड हो गया है, लेकिन अभी हमारा स्किन देख पा रहे हो कि बहुत ज़्यादा मतलब कि ऑरेंज ऑरेंज लग रहा है, मतलब येलो येलो सा टोन आ रहा है। तो गाइस आपको ये वाला कलर सेलेक्ट करना है, ये ऑरेंज कलर है जो कि हमारे स्किन का कलर होता है, तो इसका सेचुरेशन सिंपल से कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। अब आप देख पा रहे हो कि सेचुरेशन कम करते ही हमारे फेस का कलर भी चेंज हो गया एंड फेस हमारा वाइट हो गया। अब यहाँ से हम लुमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, लुमिनेंस को अराउंड 14 एंड यहाँ से हम ह्यू को थोड़ा सा राइट साइड की तरफ रखेंगे एंड इसको 8 के आसपास कर लेंगे। अब आपको रेड कलर लेना है एंड रेड का सेचुरेशन कुछ इस तरीके से आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। सेचुरेशन बढ़ा लेने के बाद आपको सिंपल से डन पे क्लिक करना है। अब गाइस फोटो देख पा रहे हो कि कुछ इस तरीके के कलर में आ चुकी है। अभी हम आपको दिखा रहे हैं बिफोर एंड आफ्टर की फ़ोटो, ये बिफोर एंड ये रही आफ्टर। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर ना डार्क ब्लैक सा टोन बिल्कुल सही तरीके से ऐड हो गया है, लेकिन अभी इस फोटो के अंदर ना हमें ब्लू टोन को भी ऐड करना है। इसके लिए गाइज हम जाएंगे ऊपर, सबसे ऊपर मास्क वाले टूल के अंदर, देन यहाँ से प्लस पे क्लिक करेंगे एंड एक मास्क क्रिएट करेंगे। इसके लिए गाइज अभी हम कलर रेंज को, अ, कलर रेंज को चूज करेंगे। कलर रेंज को सिलेक्ट करने के बाद आपको अपने स्काई पे ले जाकर कुछ इस तरीके से इसको रख देना है, ठीक है। जहाँ भी लगे आपको स्काई परफेक्ट दिख रहा हो वहाँ पे इसको रख देना है। एंड इसके रिफाइन की वैल्यू थोड़ी सी कम कर लेनी है, लगभग इतनी प्लस, अ, मतलब 31 के आसपास आपको रख लेना है। एंड यहाँ से गाइज आपको अप्लाई पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अप्लाई पे क्लिक कर लेने के बाद गाइज यहाँ से आपको आना है इस कलर वाले टूल के अंदर। कलर वाले टूल के अंदर आ जाने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारी कलर्स मिल जाएंगी, ठीक है। आपको सिंपल से यहाँ कलर्स पे आना है एंड यहाँ से आपको ये, ये वाला ब्लू वाला कलर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। एंड इसे सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से हम सेचुरेशन को थोड़ा सा बढ़ा देंगे, लगभग इतना, एंड यहाँ से इसको भी डन कर लेंगे। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का टोन क्रिएट हो गया एंड देख पा रहे हो कि इसमें ब्लू कलर भी ऐड हो गया एंड फोटो के अंदर ब्लैक टोन भी है। तो फोटो ओवरऑल बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है। एंड यहाँ पे अभी हम दोबारा से मास्क पे क्लिक करेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से ब्रश को लेंगे। ब्रश को लेने के बाद फोटो को आपको कुछ इस तरीके से जूम कर लेना है। फोटो को जूम कर लेने के बाद ना इसे आपको सिर्फ अपने लिप्स पे कुछ इस तरीके से अप्लाई करना है, ठीक है। लिप्स पे अप्लाई करने के बाद इरेजर को लेना है। इरेजर को लेने के बाद यहाँ से आपको साइड साइड से आपको इरेज कर लेना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से इरेज कर लेने के बाद यहाँ से आप देख पा रहे हो कि ये कलर जो है सिर्फ लिप्स पे रह गया है। अभी हम दोबारा कलर वाले टूल के अंदर जाएंगे एंड यहाँ से कलर को रेड वाला कलर जो है मतलब चूज कर लेंगे, ठीक है। रेड कलर चूज कर लेने के बाद यहाँ से गाइस हम सेचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेंगे एंड यहाँ से आप देख पा रहे हो कि कलर ह्यू यहाँ पे आपको मिलता है। थोड़ा सा इसको लेफ्ट साइड करेंगे एंड यहाँ से डन कर लेंगे। आप देख पा रहे हो कि लिप्स में भी कलर जो है ऐड हो गया है एंड अभी ओवरऑल फोटो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो ये रही बिफोर एंड ये रही हमारी ओवरऑल हमारी फुल एडिटिंग हो जाने के बाद आफ्टर। एंड इस फोटो के अंदर थोड़ी सी एडजस्टमेंट हमें अभी और करनी है, इसके लिए जाएंगे इस डिटेल वाले टूल के अंदर एंड यहाँ से हम शार्पनिंग को ऐड करेंगे, लगभग यहाँ से 27 कर लेना है। मास्किंग को बढ़ा लेंगे एंड नॉइज़ रिडक्शन बढ़ा लेंगे लगभग 41 के आसपास। यहाँ पे नॉइज़ रिडक्शन बढ़ाने के बाद आपका फेस जो है काफ़ी हद तक स्मूथ हो जाएगा। एंड यहाँ से हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू लगभग 31 कर लेंगे, यहाँ नॉइज़ रिडक्शन को लगभग 22 कर लेंगे एंड यहाँ डिटेल्स को बढ़ा लेंगे, डिटेल्स को लगभग 77 कर लेना है, ठीक है। यहाँ से हम शार्पनिंग को थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं, लगभग यहाँ पे देख पा रहे हो 70 के आसपास आपको बढ़ा लेना है इसको, तो मैं यहाँ से 71 रख लिया हूँ। एंड अब आपको इस ऑप्टिक्स वाले बटन पर क्लिक करके इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। फोटो देख पा रहे हो कि ओवरऑल हमारी एडिट हो गई, ये बिफोर एंड आफ्टर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये बिफोर एंड ये आफ्टर। अब जस्ट इस शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके फोटो को सेव टू डिवाइस कर लेना है। ये फोटो आपकी गैलरी में इजीली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो भाई वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पर डेली आपको इस तरह की वीडियो देखने को मिलती रहती है, यानी कि सिर्फ लाइटरूम की वीडियो आपको देखने को मिलती रहती है। So I will see in the next video. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.